नेताजी के बाद मेरे ख्याल पहली बार शायद मिल रहे हैं हम, तो थोड़ा सा उनके बारे में आ, आपको क्या सबसे ज़्यादा याद होता है उनके बारे में? What do you feel miss most about him? Personal thing, political नहीं।
देखिए, जो, अ, समाजवादी पार्टी आज दिखाई दे रही है, ये नेताजी की देन है। अ, नेताजी ने जीवन भर संघर्ष कर करके हम लोगों को यहाँ तक पहुँचाया है। अ, नेताजी की विरासत में हम लोगों को ये आंदोलन मिला है। ये हमारी इस और समाजवादियों की जिम्मेदारी बनती है कि इस आंदोलन को और कैसे आगे बढ़ाएँ और आगे कैसे लेकर के जाएँ। जहाँ तक नेताजी का सवाल है, मैं समझता हूँ वो देश के उस कड़ी के नेता थे जो जमीन से लेकर के ऊंचाइयों तक को जानते थे। वो हर समाज की हर दुख दर्द को समझते थे। और सबसे बड़ी बात नेताजी के साथ थी कि वो अपने गांव और किसान को कभी नहीं भूले। यही मैं समझता हूं उनकी सबसे बड़ी ताकत थी।
पर, एट दिस थिंग तो थोड़ा सा आपका पर्सनल लॉस भी हुआ क्योंकि उनके पास, uh, उतना टाइम नहीं था। You also, uh, मुझे याद है कि आपने अपना नाम भी खुद, uh, जब आप स्कूल में गए थे तो, uh, आपने अप-, खुद ही अपना नाम चूज किया था अखिलेश। तो इस तरह से पर्सनली क्या कनेक्ट था आपका कुछ उनको?
नहीं, पर्सनली क्या एक फादर और बेटे का जो कनेक्ट होता वही रहेगा।
Was he very स्ट्रिक्ट?
और
क्या आपको डर लगता था उनसे जब बच्चे थे? स्ट्रिक्ट थे, कैसे थे?
देखिए, स्वाभाविक है, आज के ज़माने के बच्चे अलग हैं, लेकिन जिस ज़माने में हम लोग थे पेरेंट्स से डरते थे, लेकिन इस ज़माने के बच्चे लगता है पेरेंट्स से नहीं डरते हैं।
तो अर्जुन और टीना और आदित्य नहीं डरते आपसे?
नहीं, इस ज़माने के बच्चे पेरेंट्स से डरते ही नहीं हैं।
पेरेंट्स डरते हैं बच्चों से।
इस ज़माने के बच्चे बहुत आगे हैं।
और, अ, थोड़ा सा आपके बारे में I am told, अ, कि, अ, आप जिम बहुत करते हैं, लेकिन सुबह सुबह आप खुद अपनी चाय भी बनाते हैं जिम करने से पहले,
नहीं नहीं, देखिए, चाय बनाने से लगता है प्रधानमंत्री बनते हैं। <laughs> तो ये, ये शौक मेरा पुराना हॉस्टल का है। जब हम लोग हॉस्टल में थे उसी समय का शौक है। तो जो लोग अपनी चाय खुद बना करके पीते हैं वो कभी भी दूसरे के हाथ की बनी हुई चाय नहीं पी पाएँगे।
इसीलिए आपने चाय नहीं छुई अभी तक। और अखिलेश, अ, थोड़ा सा अभी तो चुनाव आ रहे हैं, लेकिन जब बीच में थोड़ा सा टाइम था कोविड के टाइम, आप, अ, क्रिकेट का बहुत शौक है आपका, आपने खेला क्रिकेट, अ, थोड़ा सा हमको अपने, अ, शौक के बारे में बताइए, how do you रिलैक्स?
नहीं नहीं, अब देखिए, अभी तो टाइम नहीं मिलता है और एक टाइम था जब टाइम मिला करता था, इस समय टाइम नहीं मिलता है। और स्पोर्ट्स से मैं हमेशा जुड़ा रहा। मैं स्कूल टाइम में भी अपने ज़्यादातर स्कूल की जितनी भी टीम थी उन हर गेम में था। और मैं धन्यवाद देता हूँ मिलिट्री स्कूल के उस एटमॉस्फेयर को जहाँ पर बच्चों को हर खेल खेलने का मौका मिलता था। हॉकी हो, क्रिकेट हो, फुटबॉल हो, टेनिस हो, बैडमिंटन हो, और सभी गेम, स्विमिंग है, एथलेटिक्स में, सभी में हम लोग हाउस के, अ, माध्यम से पार्ट लेते थे। और इधर मैं धन्यवाद दूंगा BJP को, जिन्होंने हमारा घर छीना, क्योंकि वहाँ बैडमिंटन कोर्ट हम लोगों ने बनाया हुआ था। तो कभी कभार शाम को बैडमिंटन खेल लेते थे, क्योंकि बाहर जा नहीं सकते हैं आजकल, मुश्किल है बाहर जाना। तो बैडमिंटन कोर्ट उन्होंने छीन लिया हमारा। उसके बाद से हमने एक लॉन टेनिस का कोर्ट बना लिया। तो BJP को धन्यवाद दूंगा कि इस उम्र में मुझे लॉन टेनिस सीखने का मौका मिला, और सीखे इसलिए क्योंकि BJP ने हमारा घर छीन लिया।
टेनिस में एक बैक हैंड स्ट्रोक होता है, तो मेरे ख्याल में ये एक बैक हैंड कॉम्प्लीमेंट दे रहे हैं आप BJP को।
नहीं, अब तो गेम ही आ गया है तो बैक हैंड और सभी गेम ही सीख गया मैं, लेकिन इसके लिए मैं धन्यवाद BJP को ही दूंगा।
अच्छा, अगर इंडिया, अ, गठबंधन एक क्रिकेट टीम होती तो आपका ओपनिंग बैट्समैन आपको कौन लगता है, फास्टेस्ट रनर कौन है उसमें? थोड़ा अगर हम उसको अगर क्रिकेट टीम की तरह देखें, और कोच कौन?
नहीं, अगर इंडिया टीम होती तो ओपनिंग तो मैं ही करता फिर। <laughs> अरे ओपनिंग का इंतजार कौन करता है, खुद ही जाते हैं हम लोग। आप ये कहिए बॉलर कौन होता?
हाँ, आप बताइए। <laughs> आपके हैं एक बॉलर यूपी में बैठे हैं,
वो तो खैर बॉलिंग नहीं, वो ना उनकी मैंने क्रिकेट खेलते हुए देखा। हालांकि उसकी चर्चा नहीं करूंगा मैं कि वो योगा कैसे कर रहे थे, लेकिन जब वो क्रिकेट खेल रहे थे तो मैंने देखा हवा में दो बार बल्ला घूमा तब बॉल को मारा उन्होंने, और जो बॉल उनको खिलाई गई वो एक टप्पा दो टप्पा तीसरे टप्पे पे आकर के तब उन्होंने मारा।
स्पिन नहीं था बॉल में।
नहीं नहीं, एक टप्पा दो टप्पा तीसरे टप्पे पे मारा उन्होंने।
अच्छा,
तो सोचिए ये खेलेंगे खेल।
तो अगर आप फास्टेस्ट रनर हैं तो आपका दूसरी तरफ से कौन आपको सपोर्ट कर रहा है रनिंग में? कांग्रेस?
अब गठबंधन बन जाएगा तो बहुत सारे दल हैं, बहुत सारे साथी हैं, सब साथ आएंगे।
नहीं, मैंने देखा आप नए साथी भी ढूंढ रहे हैं। आप, अ, अ, हरियाणा भी गए थे, आप, अ, राजस्थान में भी आपने टाई अप किया है। मुझे सुना है कि कई लोगों ने कहा था कि भाई समाजवादी पार्टी तो रीजनल पार्टी है, तो इसको देख के थोड़ा सा आपको हो गया कि we are not regional party and आप बाकी प्रदेश में भी हैं।
अ, नेताजी की कोशिश रही कि समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बने और इसी तरीके से दूसरे प्रदेशों में जब जाएंगे तभी पार्टी बनेगी। और सबसे बड़ी बात है कि अभी हम लोगों पर वक्त है, इसलिए दूसरे प्रदेश में जा रहे हैं। एक बार चुनाव शुरू हो जाएगा तो उत्तर प्रदेश से बाहर नहीं निकल पाएंगे। अभी मध्य प्रदेश में जब हम लोग गए, वो इसलिए गए क्योंकि समाजवादी पार्टी का यहाँ पे जनाधार था। एक समय था समाजवादी पार्टी के बड़ी संख्या में विधायक जीते थे। हालांकि हम जीत नहीं पाए इस बार क्योंकि समय हमें नहीं मिला और परिस्थितियां ऐसी थी कि कांग्रेस ने कहा कि हम अलायंस में ले लेंगे, तो हम लोगों ने बहुत कोशिश नहीं की वहां। और अलायंस जब टूट गया तो आखिरी वक्त पे हमें अपनी सब तैयारी करनी पड़ गई। तो जब आखिरी वक्त पे आपने तैयारी की तो हमारे कैंडिडेट बहुत ज्यादा तैयार नहीं थे। समाजवादी पार्टी की कोशिश रहेगी कि देश के दूसरे हिस्से में जहां समाजवादी पार्टी का संगठन था वहां समाजवादी पार्टी चुनाव लड़े और भविष्य में समाजवादी पार्टी भी राष्ट्रीय पार्टी बन करके आए।